हेलो दोस्तों, तो जितने भी स्टूडेंट Post Matric Scholarship के लिए ऑनलाइन फॉर्म अपना फिल किए थे, तो दोस्तों मैंने आपको कल एक वीडियो बना के बताया था कि जिनका भी बैंक अकाउंट रिजेक्ट हो गया है उनको आगे क्या करना होगा। तो दोस्तों आप लोग में से बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा है कि सर री Registration नहीं हो रहा है, री Registration कैसे होगा, इस पर एक वीडियो बना के बताइए। तो देखिए दोस्तों, री Registration कैसे करना है आज के वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इस चैनल पर आप लोग नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको मैंने बताया था कि अपना स्टेटस चेक कीजिएगा। स्टेटस चेक करने के लिए वेरीफाई your application status पे क्लिक कीजिएगा। आधार कार्ड का नंबर डाल के यहाँ पे जैसे ही आप लोग अपना स्टेटस चेक कीजिएगा तो यहाँ पे आपका स्टेटस शो हो जाएगा। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट का अभी तक केवल बैंक वेरिफिकेशन स्टेटस रिजेक्ट हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग समझ लीजिए कि आप लोग को आगे क्या करना है। कि दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पे आपको री Registration ही करना है। अभी री Registration नहीं हो रहा है। री Registration कैसे होगा मैं बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप लोग का अभी बैंक वेरिफिकेशन रिजेक्ट हुआ है और तभी सभी स्टूडेंट री Registration करने के लिए चले गए हैं। तो दोस्तों ऐसे री Registration नहीं होगा जब तक पूरा आपका जो डिटेल्स है वो पेंडिंग में जितना भी है वो वेरीफाई या रिजेक्ट नहीं हो जाता, तब तक आप लोग का री Registration नहीं होगा। जैसे ही आप लोग का सारा डिटेल्स एक बार वेरीफाई या फिर रिजेक्ट हो जाए, उसके बाद आप लोग के ईमेल आईडी पे एक मैसेज आएगा कि क्या क्या आप लोग का वेरीफाई हुआ है, क्या क्या रिजेक्ट हुआ है। उसके बाद आप लोग को बोला जाएगा कि अपना डॉक्यूमेंट्स जो रिजेक्ट हुआ है वहाँ पे बताया जाएगा कि किस कारण से आपका डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट हुआ है। तो वो बोला जाएगा कि उस कारण को आप लोग सुधार कर और फिर से आप लोग री Registration कीजिए। दोस्तों जब जब S C S T student का जब ऑनलाइन हो रहा था तो वहाँ पे भी यही प्रोसेस को फॉलो किया गया था और उन वहाँ पे जैसे ईमेल आया है मैं यहाँ पे आप लोग को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एक स्टूडेंट का यहाँ पे आया है ईमेल, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इनका रजिस्ट रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट नंबर दिखाया जा रहा है, ये वेरीफाई है। कास्ट सर्टिफिकेट नंबर वेरीफाई है, लेकिन इनकम सर्टिफिकेट नंबर ये पूरा नहीं फिल किए थे तो इनका रिजेक्ट हो गया है। यहाँ पे इसका स्टेटस भी बताया गया है कि your income certificate not found on service portal. तो दोस्तों यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे एक्सेप्ट बताया जा रहा है। तो और उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि documents provided by you are verify and found the be incorrect, please register yourself with correct information documents again. फिर से यहाँ पे री Registration करने के लिए बताया जा रहा है। तो दोस्तों एक बार आप लोग अपना पूरा डिटेल्स वेरीफाई या फिर रिजेक्ट होने का वेट कीजिए और जैसे ही आप लोग के ईमेल पे ऐसा मेल आता है उसके बाद दोस्तों आप लोग को री Registration करना होगा। री Registration करने के लिए दोस्तों आपको इसके ऑफिस इसके यही पेज पे आना होगा।
और यहाँ पे आके और जैसे आप लोग अपना फॉर्म फिल किए थे वैसे ही आप, आप लोग अपना फॉर्म फिल कीजिएगा। जैसे शुरू में आप लोग फॉर्म फिल किए थे यहाँ पे आके वैसे ही आप लोग अपना फॉर्म फिल कीजिएगा। लेकिन पहले आप लोग वेट कीजिए कि आप लोग के मेल पे जैसे ही आप लोग का आएगा वैसा मेल, उसके बाद आप लोग को री registration करना होगा। अभी अगर आप लोग जाइएगा उस पोर्टल पे री registration करने तो आप लोग को mobile number already register, Aadhaar number already register करके ऐसा एरर देखने को मिलेगा। इसलिए आप लोग वेट कीजिए कि आप लोग के ईमेल पे जैसे ही वैसा ईमेल आएगा रिजेक्ट का, उसके बाद आप लोग री registration कीजिएगा। तो होप करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग का जितना डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। तो अगर इस ये वीडियो आप लोग को पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे जैसे ही री registration होने लगेगा वीडियो बना के मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।